अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, cloud seeding का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जिसमें artificial rain कराया जाता है। ये जो बारिश होता है ना, उसके साथ में छेड़छाड़ किया जाता है। एक तो होता है कुदरती बारिश जो अल्लाह के तरफ से होता है, एक ह्यूमन अपना टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके करता है। इसकी शुरुआत करी थी अमेरिका ने, लेकिन आज अभी के टाइम में दुनिया भर में सबसे ज़्यादा cloud seeding अगर कोई करता है तो वो यूएई करता है, दुबई जिसको आप लोग जानते हो, दुबई सबसे ज़्यादा करता है। अभी देखिए खबर ये आ रही है कि सऊदी हुकूमत भी cloud seeding के ज़रिए बारिश करवाना चाहती है मक्का के एरिया में, क्योंकि सऊदी अरब में बारिश तो होता नहीं है, आप लोग को मालूम होगा, जो लोग वहाँ पर रहते हैं, ठंडा में थोड़ा बहुत होता है बूंदा बूंदी, ज़्यादा बारिश होता नहीं है। तो सऊदी अरब ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके बारिश करेगा। बारिश होता कैसा है इसको थोड़ा सा समझ लीजिए, जो लोग नहीं जानते उसके लिए आसानी होगा। देखिए नेचुरली जो बारिश होता है ना, ये जो भाप होता है, भाप निकलता है, चाहे हम लोग जो पानी उबालते हैं उसका भाप कह लीजिए, या गर्मी में जो समंदर, कुआं, नदी, नाला, तालाब, वहाँ से जो भाप बनता है वो भाप बन के उड़ के चला जाता है आसमान की तरफ। फिर वो भाप जो है ना बादल में कन्वर्ट होता है। बादल लाइट वेटेड रहता है, जब वो कोई चीज़ से टकराता है या ज़्यादा जमा हो जाता है, भारी हो जाता है, तब वो बारिश के रूप में गिरता है। cloud seeding में बारिश कैसे होता मालूम है? आसमान में गैस छोड़ा जाता है, सिल्वर आयोडाइड नाम करके। ये गैस में खासियत ये रहती है कि सारे बादलों को एक जगह इकट्ठा करने में मदद करता है। ये चला गया आसमान में, छिड़क दिया, सारा बादल जमा हो गया एक जगह, भारी हो गया, फिर वहाँ पे गिरने लगता है। तो जैसे दुबई करता है, ड्रोन के ज़रिए गैस को छिड़काव करता है आसमान में जहाँ पे भी बारिश कराना रहता है। सिमिलरली सऊदी अरब भी ऐसा ही कुछ प्लान कर रहा है मक्का के एरिया में वहाँ पे ऐसा करने के लिए। ये कितना ख़तरनाक हो सकता है या फिर अच्छा होगा, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि बारिश होना एक हिसाब से अच्छा भी है, क्योंकि इससे जो गंदगी है, जो इन्वायरमेंट में प्रदूषित हवाएं हैं, जो डस्ट उड़ रहा है, वो जमा होके गिर जाता है। आप लोग बताइए कमेंट करके कि सऊदी अरब का ये डिसीजन सही है या फिर ये कुछ ख़तरनाक मूव लेने वाला है। इस वीडियो में इतना ही, अपना ख्याल रखिए। Thank you so much for watching.